एक बहुत अच्छा एक फैसला लिया जा रहा है, जिसमें कि मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज में जो एडमिशन का जो परसेंटेज है, उसमें थर्टी थ्री परसेंट सीट को आरक्षित किया जा रहा है लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए। और ये एक एक अच्छी पहल है बिहार सरकार के द्वारा तो ये भी माना जा रहा है कि बिहार फिर से एक मिसाल पेश कर रहा है, जो कि बेटियों को आरक्षण देने वाला ये पहला राज्य बन रहा है। इसमें इंजीनियरिंग और मेडिकल यानी अभियंत्रण और चिकित्सा विश्वविद्यालय विधेयक जो विधेयक है उसका एक प्रारूप तैयार होगा और उसमें फिर इसको पास कर दिया जाएगा आने वाला सेशन में। बिहार राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेज अगर देखें तो सरकारी इंजीनियरिंग जो है अड़तीस सरकारी इंजीनियरिंग कॉलेज है और दस जो है वो सरकारी मेडिकल कॉलेज है। राज्य के इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज में लड़कियों के लिए न्यूनतम जो है यानी वन थर्ड न्यूनतम एक तिहाई सीटें, ये माना जाता है कम से कम थर्टी थ्री परसेंट महिलाओं के लिए आरक्षित होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुधवार को इसका घोषणा किया और इसके लिए उन्होंने आवश्यक कार्रवाई करने के लिए जो है पदाधिकारियों को निर्देश भी दिया। उन्होंने कहा कि इससे छात्राएँ उच्च और तकनीक शिक्षा की ओर ज़्यादा प्रेरित होंगी। उन्होंने कहा कि राज्य के सभी जिलों में इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेज भी खोले जा रहे हैं। इसके आगे हम लोग देखें तो इसी मौके पर मुख्यमंत्री ने घोषणा किया कि अगले विधानमंडल के सत्र में जो सेशन आने वाला है उसमें यह एक विधेयक के रूप में पास होगा, पेश होगा। पहले तो ये पेश होगा, फिर विधानमंडल से इसको पारित कर दिया जाएगा, यानी विधानसभा और विधान विधान परिषद, ये दोनों जगह से विधान दोनों को मिला के विधानमंडल कहा जाता है। विधानसभा और विधान परिषद को मिला के विधानमंडल कहा जाता है। तो विधानमंडल से पारित करके राज्यपाल को भेजा जाएगा सहमति के लिए, और जब वहाँ से सहमति मिल जाएगा तो राज्य में नया विश्वविद्यालय एक्ट को लागू कर दिया जाएगा। इसी में देखा गया है कि अभियंत्रण विश्वविद्यालय एवं चिकित्सा विश्व विश्वविद्यालय स्थापित होने से इंजीनियरिंग कॉलेज और मेडिकल कॉलेजों को बेहतर ढंग से प्रबंधन हो सकेगा, साथ ही कॉलेज में अध्यापन कार्य को भी बेहतर ढंग से नियंत्रण किया जा सकेगा। ठीक है, और इसको माना जाता है कि बिहार में ऐसा करने वाला पहला राज्य होगा, बिहार देश का पहला राज्य होगा जहां के इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में न्यूनतम एक तिहाई सीटें जो हैं वो लड़कियों के लिए आरक्षित होंगी। इस तरह से महिला सशक्तिकरण के मामले में राज्य जो है देश के समक्ष एक बहुत ही अच्छा एक मिसाल पेश कर रहा है। इसके पहले भी प्रारंभिक शिक्षा के, प्रारंभिक स्कूल के शिक्षक नियुक्ति या फिर त्रिस्तरीय जो पंचायती राज संस्थान है उसमें राज्य सरकार की सभी नौकरियों, इस सब में महिलाओं के लिए आरक्षण का जो प्रावधान है वो सबसे पहले बिहार राज्य के द्वारा ही शुरुआत किया गया है। तो बिहार राज्य का एक अच्छी पहल माना जा रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा भी कहा जा रहा है कि ये सात निश्चय जो पार्ट टू है उसी का एक ये हिस्सा है। बिहार का जो हमारा सात निश्चय चल रहा है उसका जो पार्ट टू है उसी का हिस्सा माना जा रहा है। इसके तहत जो है अभियंत्रण और चिकित्सा महाविश्वविद्यालय की राज्य में स्थापना करने का भी जिक्र किया गया है और इसमें इसकी जो तैयारी है काफ़ी पहले से शुरू कर दी गई थी, लेकिन दोनों संबंधित विभागों के पदाधिकारियों को इन विश्वविद्यालय के विधेयक बनाने के लिए जिम्मेदारी दी गई थी।
तो एक माना जा रहा है कि मेडिकल/इंजीनियरिंग कॉलेज में अगर जब महिलाओं की प्रतिशत जब बढ़ेगी तो स्वाभाविक है महिलाओं में तकनीकी शिक्षा की ओर काफ़ी इंटरेस्ट बढ़ेगा। अभी होता है कि जनरली महिलाओं को तकनीकी शिक्षा की ओर उनको नहीं देखकर एक नॉर्मल डिग्री की तरफ उनको प्रेरित किया जाता था, लेकिन इससे क्या होगा कि मेडिकल/इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रोत्साहन बढ़ेगा और पढ़ाई का स्तर और भी सुधारा जा सकता है। तो बिहार सरकार के द्वारा एक अच्छी पहल है।